अनीता क्रेशर में आपका स्वागत है आज मैं अपने एक प्लांट के बारे में बताऊंगी मैं नर्सरी में गई थी तो अभी मैं वहां से अलग लग विराइटी के काफी प्लांट लेके आई हूं तो उसमें से सोचा कि जो नर्सरी में जो मुझे मिला वो ये एक लांचू क přाव यकल मिलें कि ऌकी प्लांट में यह क НаArment emp लांट में यह के लिएक प्लांट है लेकिन अभी इसमी घंछ ही धिरे धिरे यह रूह करना लगता है यह विंटर फ्लांट एक और यह सर्दियों में लगता है यह गर्मियों में तो इसकी हालत बहुत खरा हो जाती है यह देगी मेरे पास यह दूसरी विराइटी का था मेरे पास यह तो इसकी हालत देखिए अब इसमें हरी पतिया यह आने लगी है यह तो यह बिल्कुल सूप गया था और यह लास्ट मै प्लांट लेकिन अभी तक मैं इसमें देखे नहीं कि प्लांट लेकिन अभी इसमें पत्तिया निकल रही है तो उसी को देखते हूँ एक लिए प्लांट लेकिया विनर्सरी से तूसरी विराइटी है यह है यह हाइब्लिड वाली जो है इसमें बड़े फूल लगेंगे डबल उसमें आते हैं यौ दूल Γटा comparison damage ideia aan by और यह मी लेकिनन रुषी. तो इसमें पर तीन है, इसमें जो मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें मेरे तीन प्लांट है, ये देखे, एक डंडी, एक हमारी ये है, एक डंडी मेरी एक ये है, और एक ये, तो अभी मैं निकाल के आपको दिखाऊंगी, देखते अंदर ये तीन ही है, कि ये एक ही है, और इ बिल्कुल मिटी के लिए इसके लिए वोह इसके लिए तो अचुकर मीटी यहां से आपको मैंने पहले भी किसी दूसरी उसमें प्लांट वाले में भी आपको मैंने बताया कि अगर उपर से हम इसको तोड़ देंगे तो हमारी जो नीचे से नई ब्रांज निकलाएगी और उपर यह लंबा प्रोधा नहीं बनेगा हमारा तो यह हमने मैंने लगबक सार यह से निकलना शुरू हो जाएगे यहां पर प्लांट और यहां पर फूल निकलेगा फिर हमारा जो आएंगे लेकिन हमने ध्यान यही देना है कि पत्ता होना चाहिए अगर इसके बाद फरवरी जनवरी में इसमें जो है कलिया निकलना शूरू हो जाती है तो आपने वह ध कलियों को पहले दिंख जाएगा कि कैसी कलियों में फूल से थोड़ा पिंकिल्व घूला हमारे में तो इसमें पानी पर जरूरत इसमें पानी की भी wise जरूरत नहीं है पानी हमने तब देना बिल्कुल हमनेने कृणrebbe दना है हमने पॉन्ऊंटक है यह तो वेल्ड्रीन मिट्टी इसकी रखनी है . इसके अंदर पानी है , तो जो वि ऐसा प्लांट होगा ुसमें पानी की जुरूर्वत जादा नहीं होती है क्योंकि ज्यादा ज्रूरत होगी तो यह फंगस इसमें लग जाएगी और आपका प्लांट ख्राब हो जाएगा तो सबसे पहले यह मेरे जैसी यह लगा हुआ है यह देखिए इसमें हरी पत्तिया निकल रही है लेकर पानी देखिए इसकी किती ड्राय है यह बिलकुछ सूख मिट्टी पूरी ड्राय नहीं हो जाएगी तब तक हमने इसमें पानी देना है पानी का हमने यह द्यान रखना है कि मिट्टी का पहले रेशियो हमने अच्छी तरह से बना देंगे तो अगर थोड़ा पानी जैसे ज्यादा भी चला जाएगा तो पानी एक्टम जड़ों को छूते हुए नीचे से नहीं कर जाएगा मिट्टी का थोड़ा हमने ध्यान रखना है फ्रेंड सेकिंड सर्दियों में हमने इसको धूप की बात करें तो धूप में हमने इसको सुबह की तीन चार गंटे की हमें धूप में रखना है दारेक्ट सनलाइट में हमने इसको रख या तो पोधे वखरा कोई होंगे जैसे आपके तो उनके नीचे आप इनको रख सकते हों इन्डरेक्ट सललाइट जो है उसमे रखना है आपने डारेक्ट इल्लाइट में नहीं रखना है क्योंकि आपको पता ही है कि घर्मी धूप यहां पे ज़ादा थेंपरेचर हाई हो जा एक डंडी में किसी में तोड़के लेके आई थी तो ऐसा नहीं है कि नम सब्सक्राइबं राख न तो पड़ Fahrenheit अ की पोदे बाड़े के सब्सक्राइब ऑर पानी का चरणाय करनाया सिपना तो ये पत्टो पंड़ jo सब्सक्राइब इसको मेरे पत्त नके अन तो कई जगा से जैसे प्तियों हमारी टूड़ जाती है। और उसमें पानी अगर चला जाता है, तो हमारे प्लांट खराब हो सकते है, उब भर छग दिए, तो इसमें फञगवने हैं पानी फ्रेंश में,. अगर आपने पत्तियों को साफ भी रखना है तो यह हलके हाथों से यह कोई गिल्ला कपड़े से उससे आप साफ कर सकते हैं तो उस तरीके से अगर मैंने तो आते हैं इसमें पानी भी छड़का था ऐसा नहीं है लेकिन अगर आप विगनर हैं और अभी आपने लगाना सुरू कर छोंसे घर देनी है शुरूंसर ₩ कि और सफस्वनों में अगर रखा हैं शरूंसर और अगरते रखा यह उसमें 2019 वाला यह या 2020 वाला आपने फटिलाइजर देना है तो वह उसके लिए काफी अच्छा है फटिलाइजर उसके एक चम्मच आप पानी में पानी में भिगो के रखें और शुबे फिर नीचे इसमें पानी में पोदो में डाल सकते हैं आप नीम खली दे सकते हैं, हमने 5 घंटे की धूप में रखना है और इसका जो फ्लारिंग जो है हमारा जैन से शुरू हो जाता है, जन्वरी से शुरू होके मार्च अप्रेल तक जाता है इसका फ्लारिंग और बहुत ही अच्छे गुच्छों में फूल आते हैं, बहुत ही प्यारे हमारे अलग तो के प्लांट यहां आइगे जे सरिकने पार। तो बनी तो क्यों है तो ... माणा अशनों तो अब سबसा है निए तो इसमें स्थ्थ्थरों सुख़ाइद साइब एंचijk. और यह जो नॉर्मल विराइटी है इसमें थोड़ी छोटे आते हैं लेकिन यह भी गुच्छों में आते हैं और यह जो फूल हमारे लगते हैं तो यह एक-एक महीना तक चले रहते हैं तो चले इसकी जादा देर न करते हैं इसकी मिट्टी को देख लेते अंती है हैं तो इसमें मैंने एक हिस्सा मैंने मिट्टी का लिए है और एक हिस्सा मैंने इसमें compose के लिया है, यह 3 चीजे लिये हैं मैंने, अगर आप ko-ko-piet डालना जाते हैं तो आप वो भी डा सकते हैं, इसमें मैंने नीम खली डाली है दो मुठी, और दो मुठी मैंने इसमें bone meal डाला है ब्रेट, तो यह सब चीजे हैं, और एक जो है पहले मिक्स कर लेती हूं बूरी मिट्टी को अलदी में इसे लें तो फ्रेंडी यह हमारी मिट्टी हो गई है तेयार तो यह मैंने एक पोट लिया है यह पोट मेरा एक घर पे ही पड़ा हुआ एक बटका था वैसे तो मैं प्लास्टी की कुछ भी कैन वैन का भी बना लेती हूं लेकिन घर पे बना हुआ था पड़ा था मेरे पास यह मिट्टी का एक तो इसी को मैंने बना लिया है यह पांच इंच के करीब है यह तो इसी में हम एक जो प्लांट है इसमें लगाएंगे तो पहले हम दे चलिए पुने में कमा गड़नाइन दाला है यthi बिन हुआ है यह देखी यह तो उससी निकल जाए तो हम अलगलग बना लें लेंगे और यह cutting से बहुत अच्छी तरह से grow हो जाता है फ्रेंड तो हम इसको छोटी से छोटी डंडी भी इसको लगा सकते हम इसकी लेकिन अभी नहीं लगाएंगे अभी फिलहाल देखेंगे कि इसके कितने हैं लेकिन हमने इसको जड़ों को ज्यादा disturb नहीं करना है हमने तो आराम स आरे उससे हैं मुझे लग रहा है एक ही है फ्रेंड यह देखे हैं हमारे तीर प्लाट बन जाएंगे इसके यह लग लग तीर निकल अगये हैं तो इनकी जड़ों में थोड़ी मिटी जो रह गई है वह हमने इतनी रहन देनी है तो पहले हम इस मिटी को थोड़ा कर लेते है हिला लेते हैं पहले, इनको मिला लेते हैं, पूरी बिटी को इसमें diferen graphite help को पीट हैंं, कि यह इसका भी इसमें चल जाएगा कि फ्रेंड यह हमारी मिट्टी होगी यह रडी तो इसमें पहले हम डाल लेते हैं तो इसमें डालने से कहले मैं यह जो यह मैने एक दैया खिया लिया है तो यह दीए हो हम इसमें ऐसे उल्टा Socर मैने दी आ को रख दिया है ताकि इसमें जो पानी और आराम से निकल सके है तो यह मैने उल्टा करके डाल दिया है और इसको हम अब इसमें कि तांख थी दाल देती फेलिए थोड़ी सब्सक्राइब है तो उसके बाद इसको रखटेए यहां हम लोय शेंचर में लगाना इसको मैं साइच से मिट्टी लेन そう चुरह चुन्व पार आश कि मिट्टी अच्छी तरह भर देनी और अच्छी तरह दबा देना इसको कि इस टाइम ट्रैंट सबसे ठीक रहता है यह मोसम थोड़ा ज्यादा ठंड भी नहीं है वह ज्यादा अभी ठंड अच्छी है इसमें इस वक्त और दूप में अगर आम इसको रखेंगे तो हमारी काफी अच्छी फ्लारिंग करने वाला है यह प्लांट चली दूसरे को में ल को हैं इसमें वन्त ऐ सब्सक्राइब में यह एक लिए भच कर दो खेंगे शोंग चुषय को ऑलग सब्क। पत्थर मतलब यह वैल ड्रेंटीक रहती है जैसे इसमें काफी अच्छे चेद इसमें ते रहे तो यह अच्छी है कि मतलब जैसे पानी चूके निकल जाएगा जणों को चूके मिट्टी इसमें डाल देते हैं कि इसमें एक प्लांट इसमें लगा देते हैं इस तरह से इसमें रख देने और जो यह मिट्टी है यह इसमें डाल देंगे मिट्टी का मैंने आपको बताइगे है कि हमने क्या कया है। इसमें जो रेत का बहुत इंप्टेट पार्ट है च्छेश इसमें रेत जुरू डालनी है हमने जो रीवर सेंड हूती है वह जुरू डालनी है ताकि उससे हमारा जो है अंदर मोश्चर जो है रुके ना हमारी पानी है थोड़ा और कोको पीट इसलिए डालते हैं ताकि मोश्चर थोड़ा होल्ड रहे इसमें इससे यह होगा कि हम अगर ज्यादा पानी भी अगर दे देते हैं अपने पोडे को तू रुकेगा नहीं वो के माणे पाहिए यह मैं फरटिलाइजर डालओं तो मैंने ऊच्छीश का बनाय कि इसमें फियाज के चिलके जो हमारे इसको मैं एक हफ्ते के लिए रखोंगी और यह चाहन और यह मैंगने टी यहा साão साफ. यह मैंने टीज महिने तक यह बना तक फ्याज़कों ने मृट200 नEZरेकन खरते पक्तम अलग फिलाग बनाया था गेल ही में канते फिर यह लाग फिलाट मे बनाया था। तो ऐसे तो कई लोग जैसे पानी वानी में डालते हैं लेकिन डारेक्ट थोड़ा इसमें डाल दूँगे मैंने जगह इसमें इसलिए कम चोड़ी है ताकि पानी इसमें जादा जाए ना और मिट्टी हमारी उपर तक इसलिए है कि अभी थोड़ी बैठेगी भी मिट्टी तो ये ये फटिलाइजर मैंने साथ में डालती है तो यह हमने 15-20 दिन में एक बार डालना है तब फ्लारिंग का टाइम होता है तब हमने ये डालना चाहिए यह आप गुडल बगएरा के पो यह दिन में अलग से वीडियो बनाऊंगी कैसे फटीलाइजर मैं पहले भी बताया था कि कैसे फटीलाइजर कैसे बनाना चाहिए तो इसके एक वीडियो में अलग से बनाऊंगी तो फ्रेंडेंड यह देखिए हमारे लग गए है कलांचुके पोदे और अब इनको एक दो तो फ्रेंड यह देखिए हमारे प्लांट अब लग चुके हैं अगर नर्सरी उसे आप लेके आ रहे हो तो यही दियान रखती हूं कि अगर एक ही प्लांट में दो तिन पोदे हमें मिल जाते हैं तो वो ठीक रहता है कि उसी रेट में हमें सवहbage सब्सक्राइब करियाे हैं तो यह देखिए हमारे तीन प्लाइट के बन छुके हैं सेमी के लिए रखोंगे और उस के बाद फिर मैं इसको दूप में रख दूँगे सब्सक्राइब करेंगे लेकिन वही है कि हमने प्लांटों के सब्सक्राइब अगर आपको कुछ और भी अगर जानकारी पूछनी है तो में इसे कमेट करके जुरूर पूछिएगा और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जुरूर सब्सक्राइब करिए और लाइक और शेयर करना ना भूले ओके फ्रेंड बाई